वेलकम बैक आई विवेक बिंद्रा इंटरनाशनल मोटिवेशन स्पीकर लीडर्शिप कंसल्टेंट एन एस वापस आया हूँ आपके जीवन में एनरजी भरने के लिए कम आउन क्या करने के लिए एनरजी भरने के लिए पॉजिटिव एनरजी की अगर आपको जरूवत है ज आपको पॉजिटिव एनरजी में लेगी क्या श्लोग बताया है उत्साने श्याध है रियाहात तत कर्मा प्रवर्तनात संगत्यागो सत्तो वृते शडबिर भक्तिर प्रसिद्यती शडबिर शडबिर ये छे काम करने प्रसिद्यती सिद्धी पराप्त हो जाएगी सफलता क सब को पॉजिडिव एनरजी चाहिए छे बाते हैं कमान पहला चीज़ है उत्सा उत्सा मैं आपके जीवन में चाहता हूं यह बात को आप पकड़ ले उत्सा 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 लाक ओफ इंथ्यूजियाजम उत्सा इस जस्ट लाइक डिफलेटेट टायर यू कांट मूव ओन उत्सा जिसके अंदर होता है उसकी बाडी लाइंगर देखें आप उसकी चऌरीर में की ठाकत होती है उसका शेरीज थोड़ा थला बड़ा और और पड़ेगा आपने सब् uniqu Examplesao में गुद्ध कुट्टे में वह आगे पाऊंअ अपर जाते हैं ध्यानदेजिए गा मनुष्य के जीवन भी होता है उसके टायर में हवा भरी हुई है वह चलेना लेकिन जिस टायर के अंदर हवा नहीं है वह addresses. नहीं सकता क्योंकि वो सिकुड जाता है वो सिकुड जाएगा इसी तरह आप भी सुकुड जाएंगे जिस दिन आपके जीवन में उस्था खतम हो जाएगा अगर अंदर आपके आग लग गई कोई बुझा नहीं सकता अंदर की आग आपको लगानी है दिवे ग्यान रिदे प्रकाशिता जिस वेक्ति को वो दिवे ग्यान हिरदे में प्रकाशित हो जाता है उसका उच्छा बहुत बढ़ जाता है रुखता नहीं है आपने क्या देखा है निश्चया धैर्या इसके बाद बता है निश्चया का मतलब किया determination determination one more time come on come on discipline discipline the cost of discipline is always less than the price of regret one more time come on come on cost of discipline is less than the price of regret चोटी सी इच्छा होती है उससे कुछ नहीं बदलता अगर आप निर्णे ले ले लेते हैं तो कुछ बदलने लग जाता है जिस दिन निश्चय कर लेते हैं उस दिन आप संसार को बदल सकते हैं इसलिए निश्चय का मतलब क्या हुआ अगर दैजिए निश्चय का मतलब अगर आप उच्छा भी है निश्चय भी है लेकिन अगर आप गिर गए और आप में धहर रहने की पेशन्स नहीं वा बाउंस बैक करने का तो फिर आप गिरे रह जाएंगे देखे दियान दीजेगा मैं इतनी दूर तक आया हूँ यहां रहने के लिए नहीं और आगे जाने के लिए जीवन में जहां पी पी आप हैं जहां भी आप है अपने आपको बोलिए मैं इतनी दूर आया हूँ यहां रहने के लिए और आगे जाने के लिए I have come this far not to stay this far one more time come on I have come this far not to stay this far आगे जाना है आपको उत्सा और निश्चह होगा धहर रहनी होगा तो आप गर जाएंगे patience चाहिए आपको वापस bounce back करने के लिए आपके जीवन में determination और patience तो उत्सा energy ना हो तबकि speed slow हो जाएगी आप जहादूर तक नहीं जा पाएंगे darkest night will produce the brightest star one more time come on darkest night will produce the brightest star ध्यान दीजेगा आपके जीवन में तारे सितारे अंधेरे में ज्यादा चमकते हैं सितारे अंधेरे में ज्यादा चमकते हैं so in your life falling down is an accident but staying down your choice one more time come on falling down is an accident but staying down is your choice गिर के कोई बात नहीं ना उठ जाओ उठ जाओ come on bounce back patience का मतलब यही है अगर आप में energy or determination रहा फेल हो गए patience बचा जाएगा आपको क्या बचा जाएगा patience पहली बार में सफलता नहीं मलती है किसको मिली come on bring it from the bottom come on अंदर से निकाल के लाओ बाउंस बैक अंदर से निकाल के लाओ उत्तिष्ट जागरत प्राप्पे बॉर्ण ने बहुत देता तब तक आपको लक्षे के पीछे बागना है जब तक लक्षे प्राप्पना हो जब patience की बहुत जरूवत है चौता है ततत कर्म प्रवर्थनाद ततत कर्म ततत ये वो कर्म करने हैं जो आपके गोल स्टेट्मेंट के लिए favorable हैं गोल स्टेटमेंट पर मेहनत करनी हैं हर कंदी काम करना ही काम नहीं करना है you've got to do what is right not what is easy you're getting busy doing something which is easy don't get busy with easy come on come on one more time don't do what is right for you don't do what is easy for you you are busy with easy come on come on come out come out come out come out आपको चाहिए क्या वो ही काम करूँगा सारे काम बंद कर दो इतना time management ठीक हो जाएगा रहा efficiency आजाएगी आपके चुकि आप 50 काम छोड़ने वाले हो अब आज से बहुत सारे काम बंद करने वाले हो ध्यान दीजे मैं आपसे क्या कर रहा हूं मुझे पता है आप सुनने के बाद भी apply नहीं करेंगे आदत पुरानी श्यार करना चाहता हूं आपको सारे काम नहीं करने है तद कर्म प्रवर्तनाद वही काम करो जो आपके goal statement में आपकी मदत करता हो बहुत कम चीज़े नो प्रवर्तनादा सारे कर्म कभी संगत्यागो सतो वृते शट्बिर भक्तिर प्रसिध्यती ये जो प्रकरष्ट रूपेन सिद्धी प्रसिद्धी ये जो आपको मिलेगी ना इसलिए क्या करना है दो चीले और रहे गई संगत्यागो सतो वृते कुछ लोगों को छोड़ना है कुछ को पकड़ना है आपके आसपास कहीं राक्षस और आशुरी प्रवर्ति के लोग हैं जो आपके लिए नेगिटिव इनर्जी सकिंग वैंपायर्ज हैं एक हमार्मोिय ठाइम गलत आदमी को छोड़ो सही को पकड़ो संगत्यागो गलत आदमी को छोड़ो सफव व्रिति है उसको फॉल्व करें following in the footsteps of the previous आचारे अज जिसने अपने आचारें से सिखाया हूँ उसके उस विक्ति को follow करें mentor ढूंडे अपनी super specialist आपकी industry का mentor होना बड़ा जरूरी है मुझे पता है आपकी आदत क्या है आप video देखते हैं follow करते हैं अभी लिखियेगा किसको mentor बनाने वाले हैं अभी आपको लिखना है find out a piece of paper किसको mentor अपने जियों में बनाना चाहते हैं कहीं न कहीं तो आपका brainwashing हो रही है आज समय कहीं न कहीं brainwashing हो रही है सही विक्ति से brainwash करा लो यह जो गलत लोग है जो आपकी goal statement के लिए favorable है इसी template में लेकर के आहाज बना ले और उनके साथ association ले हो सकता है वो आपके लिए available नहों physically लेकिन क्या करें वीडियो के माधियम से और उनकी books के माधियम से आप उनसे associate कर सकते हैं और अगर physically भी मिल सकते हैं तो जरूर करें associate उतसार निश्चे और धहरें ये तीनों मिलाके बहुत energy बनाएंगे और उसके बाद क्या करना है favorable activities में energy को लगाना है सारे काम नहीं करना है इन तीनों energy को लेकर के शाप laser sharp goal statement पे एक सारी ताकत के साथ जोंक दो अपने आपको सारी ताकत के साथ laser sharp goal statement में जोग तो सारे काम नहीं करना आपका कोई ऐसा प्रिये मित्र है जो अपने goals को achieve नहीं कर पा रहा और लगातार failure के सामना कर रहा उसको ये 6 step का video तूरंत दे दीजेगा लोगों की मदद करिए ना मेरे साथ partner कर सकते हैं आप मेरे इस mission के अंदर हम चाहते हैं भारत को bounce back करा दे पूरे देश को bounce back करा दे आपको विदेशी किताबों पढ़ने की ज़्यादा जरूरत नहीं पड़ेगी अगर आप हमारी ही दियुई जड़ों को समझ सके roots बढ़िया हुए comment में अभी लिखिए इन छे में से किन किन को आज से practice करने वाले हैं मैं इन डैश नए behaviors को अपने जीवन में उतार हूँगा इस डैश में आप लिखिए नीचे नीचे आपको लिखना होगा कुछ कुछ चीज़े आप आरड़ी कर रहे हैं कुछ नहीं करते थे तो कौन से नए behaviors हैं जो आज से practice करने वाले हैं याद रखिएगा जब तक आप निश्चे लेकर के action ना ले इस पे तब तक आपको जीवने फाइदा नियोगा खाली सुनने का फाइदा नियोगा come on come on here understand, meditate, digest and apply आपको apply करना होगा इन वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाज सब्सक्राइब नहीं किया अब कर लीजे तुरंद कर लीजे ऐसे पावरफुल वीडियो सबसे पहले आप तक कहुंचेंगे Thank you very much